Hello everyone, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल Engineering Hacks पे। मेरा नाम है अभिषेक और आज हम बात करने वाले हैं स्केच टूल के मॉडिफाई कमांड्स के बारे में। यस, जैसे कि लास्ट वीडियो में आपको पता होगा कि हमने सीखा है कि किस तरीके से ऑब्जेक्ट को बनाते हैं, यानी किस तरीके से ड्रॉ करते हैं। ना हमारा टास्क होगा जो कुछ भी हमारा ड्रॉ हुआ है उसको किस तरीके से मॉडिफाई करते हैं। So let's see, file new part, ठीक है। हमें क्या करना है, ड्राइंग्स बनानी है, तो फ्रंट प्लेन पे आए। फ्रंट प्लेन पे हमने कुछ ड्रॉ कर दिया, समथिंग लाइक एक रेक्टेंगल। ओके, अब हमारा कमांड स्टार्ट करते हैं मॉडिफाई कमांड्स का। तो सबसे पहला कमांड है fillet. जैसा कि आपको दिख रहा है कि एक रेक्टेंगल है जो अभी क्या है, कॉर्नर शेप में, ठीक है। कॉर्नर शेप में मतलब उसका क्या है, एज है, कॉर्नर एज है, यानी कि हमें क्या करना है, इसको स्मूथ करना है। स्मूथ करने के लिए क्या यूज करते हैं, fillet यूज करते हैं, ठीक है। fillet क्यों यूज करते हैं, इसके पीछे रीजंस क्या है, इसके पीछे का जो रीजन है मैं ऑलरेडी एक वीडियो में समझा चुका हूँ, चाहो तो आप देख सकते हो। अदरवाइज इतना ब्रीफ में समझ लो कि fillet का यूज होता है कॉर्नर्स को मॉडिफाई करने के लिए और स्ट्रेस कंसंट्रेशन को डिस्ट्रीब्यूट करने के लिए या फिर स्ट्रेस को रिड्यूस करने के लिए हम करते हैं, ठीक है। तो कैसे करते हैं उस वीडियो में आप चेकआउट कर सकते हो, उसमें डिटेल में दिया हुआ है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मैं डाल दूंगा। सो, हमें कॉर्नर्स को क्या करना है, स्मूथ करना है, तो हमने कॉर्नर्स पे क्लिक किया, ठीक है। कॉर्नर्स पे क्लिक किया, सॉरी fillet पे हमने क्लिक किया, that this is the fillet command. Fillet पे क्लिक किया, यहाँ पे कह रहा है सेलेक्ट the as, किस एंटिटीज को आपको fillet करना है एंड रेडियस दिया हुआ है। तो हमने कहा इस पॉइंट पे करना है। पॉइंट पे क्लिक कर सकते हो या दोनों एज को क्लिक कर सकते हो, मर्जी आपकी है। जैसे आप दोनों एज पे क्लिक करोगे तो भी आप रेडियस दे सकते हो, पॉइंट पे क्लिक करोगे तो भी आपका fillet होएगा। रेडियस की वैल्यू आपने दे दी ten twenty whatever you want, clear है। तो this is the fillet. आपके कॉर्नर्स क्या हो जाएंगे, स्मूथ हो जाएंगे, ठीक है। सेम तरीके से आपका chamfer भी काम करता है। इसको ड्रॉप डाउन करोगे तो आपका मिल जाएगा chamfer. chamfer पे क्लिक किया, यहाँ पे होता है chamfer में टू टाइप्स की कंडीशन होती है, एक होती है एंगल डिस्टेंस, एक होता है डिस्टेंस डिस्टेंस। एंगल डिस्टेंस में मतलब क्या हुआ कि सपोज करो कि चलो पहले समझ लेते हैं। एंगल डिस्टेंस का मतलब क्या हुआ कि एक लाइन इंक्लाइंड लाइन बनेगी जिसका एंगल और उसकी डिस्टेंस की वैल्यू दी जाएगी। जैसे डिस्टेंस टेन है, एंगल फोर्टी फाइव, तो हमने इन दोनों को सेलेक्ट कर लिया, ठीक है। जैसे सेलेक्ट किया आप देख सकते हो कि इस लाइन को ड्रॉ करने के लिए ये एंगल फोर्टी फाइव डिग्री लगा और यहाँ से यहाँ तक का जो डिस्टेंस है वो कितना हो गया, टेन का। क्लियर है। यानी ये भी क्या हुआ, कॉर्नर को स्मूथ किया बट यहाँ पे फ्लैट करके स्मूथ किया और यहाँ पे कर्व करके स्मूथ किया। सेम तरीके से chamfer पे क्लिक किया, आपका दूसरा तरीका होता है डिस्टेंस एंड डिस्टेंस, ठीक है। यहाँ पे क्लिक करोगे, अब डिस्टेंस डिस्टेंस में दो तरीके होते हैं। जैसे बात हो रही है एक डिस्टेंस और दो डिस्टेंस, यानी कि एक इसका डिस्टेंस एक इसका डिस्टेंस। अब इसका और इसका दोनों का डिस्टेंस अलग अलग भी हो सकता है और इक्वल भी हो सकता है। अगर इक्वल रखना है तो क्लिक कर दो, अगर अलग अलग रखना है तो इसको अनचेक कर दो और इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू सेलेक्ट कर दो। एक का टेन है और एक का ट्वेंटी कर दो।
ठीक है, यहाँ पे नहीं होगा क्योंकि हमने सेलेक्ट कर चुके हैं, हमें पहले डायमेंशन देनी पड़ेगी। ठीक है, जैसे अनचेक करते हैं, एक का टेन एक का ट्वेंटी। अब यहाँ पे असाइन कर दिया, आप समझना है कि किसको टेन और किसको ट्वेंटी का रिमूव करना है। जिस ऑब्जेक्ट में पहले सेलेक्ट करोगे वो टेन, जिसको बाद में सेलेक्ट करोगे वो ट्वेंटी। जैसे यहाँ पे टेन उसको ट्वेंटी रखना था तो सेलेक्ट एंड सेलेक्ट, ये टेन एंड ये ट्वेंटी का remove and make it. So accordingly that आप अपने कॉर्नर्स को स्मूथ या फ्लैटन कर सकते हो with the help of fillet and chamfer. ये किसमें हो रहा है? स्केच के अंदर हो रहा है। ठीक है, याद रखना ये स्केच के अंदर हो रहा है, सॉलिड के अंदर अलग तरीके से करते हैं उसको। ठीक है, नेक्स्ट आता है trim कमांड। चलो मैं इनको हटा देता हूं। trim कमांड का मतलब कि ऑब्जेक्ट में कुछ भी एक एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा पार्ट जिसको आपको रिमूव करना चाहते हो, जैसे ये। ओके, अब इस रेक्टेंगल में ये ये और ये ये सब क्या है, उसके एक्स्ट्रा पार्ट है। एक्स्ट्रा पार्ट है तो trim पे क्लिक किया। trim पे जैसे क्लिक करोगे trim के आपको फाइव ऑप्शंस दिखेंगे, power trim, corner trim, trim away inside, trim away outside, trim to the closets. ठीक है, सो इस ऑप्शंस को पहले हम समझ लेते हैं। trim टू क्लोसेट्स का मतलब क्या है, जिस भी ऑब्जेक्ट को आपको trim करना है उसको सेलेक्ट करके आप हटा सकते हो। जैसे इसको हटाना है, इसको हटाना है, इसको हटाना है, इसको हटाना है, whatever point is that, जिसको भी हटाना है उसको आप सिंपली हटा सकते हो। ठीक है, फिर आता है trim, power trim. Power trim क्या करता है कि जैसे आप पावर trim पर सेलेक्ट करो, अपने कर्सर को लाओ और कहीं पे क्लिक करो, किसी फ्री स्पेस में क्लिक करो। क्लिक किससे करना है, जब भी क्लिक की बात है यानी कि लेफ्ट क्लिक की बात है। लेफ्ट क्लिक पे किया और ड्रैग किया। जैसे ड्रैग करोगे एक एज बन के आ रहा है, कुछ स्केच बन के आ रहा है। ठीक है, ये आ रहा है स्केच किसी को trim करने के लिए, यानी कि ये स्केच जिसके ऊपर भी रोल ओवर होगा, जिसके ऊपर भी जाएगा उसको क्या कर देगा, वो trim कर देगा। ठीक है, तो जिस तरीके से आप उसको चाहो यूज करके trim कर सकते हो। Correct, this is the help of power trim. Trim next है आपका कॉर्नर trim. कॉर्नर trim का बेसिकली यूज क्या होता है इसको मैं समझाता हूँ। जैसे इसको मैंने हटा दिया और लाइन लिया और यहाँ पर लिया, ओके, और trim लिया, trim कॉर्नर trim, इसको हटा दिया। ठीक है, अब जैसे इस ऑब्जेक्ट और इस ऑब्जेक्ट को हमें ऐड करना है। ठीक है, तो हम trim पे आएंगे, कॉर्नर trim पे आएंगे, इसको और इसको सेलेक्ट करके हम trim कर सकते हैं। ठीक है, यस, इसको और इसको मैंने डिलीट कर दिया। नेक्स्ट आता है आपका trim away inside and outside. ठीक है, सबसे पहले हम बात करते हैं trim अवे आउटसाइड की। इस पर क्लिक किया, क्या trim अवे आउटसाइड में दो बाउंड्री सेलेक्ट करनी पड़ती है, जैसे ये और ये, दो बाउंड्री हो गई हमारी। अब इन दोनों बाउंड्री के जो भी बाहर हैं उसको हम रिमूव कर सकते हैं बाय trim अवे आउटसाइड, दोनों एक साथ में वो रिमूव हो जाएंगे। ठीक है, सेम तरीके से कमांड हमारा रिपीट होता है trim अवे इनसाइड में, बाउंड्री सेलेक्ट कर दो, sorry trim away inside, boundary select किया और अंदर के ऑब्जेक्ट्स को रिमूव कर दो।
करेक्ट है। सेम तरीके से extend भी काम करता है। trim तो हमें समझ में आ गया, पांच कमांड थे trim के, सिंपल समझ में आ गया। extend भी सेम तरीके से होता है, extend पे क्लिक करो, ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट करो, जहां तक उसको ऑब्जेक्ट दिखेगा वहां तक उसको क्या कर देगा, वो extend करता चला जाएगा। करेक्ट था। Trim and extend, fillet and chamfer, चार चीजें हमने देख ली। आते हैं offset एंटिटीज पे। offset का मतलब क्या है, सिंपल पता है, किसी एक ऑब्जेक्ट के पैरेलल एक और ऑब्जेक्ट बनाना। तो offset पे क्लिक कर दो, कह रहा है इस ऑब्जेक्ट के पैरेलल बनाना, इस पे क्लिक कर दिया, ठीक है। जैसे क्लिक किया, इसके लेफ्ट हैंड साइड पे एक येलो कलर का आपका लाइन बनने लगा, जो कि क्या है, दस दस एम एम के डिस्टेंस पे है, ठीक है। अब टेन के डिस्टेंस पे चाहिए या ट्वेंटी के डिस्टेंस पे चाहिए, यहाँ से आप वैल्यू को डिसाइड कर सकते हो, ठीक है। जैसे आपको फिफ्टीन की चाहिए था, फिफ्टीन पे क्लिक कर दिया, ठीक है। अब आपको सिर्फ लेफ्ट नहीं चाहिए था, इसको राइट साइड में चाहिए था, तो रिवर्स करके लेफ्ट या राइट चूज कर सकते हो। आपको लेफ्ट या राइट नहीं चाहिए था, आपको दोनों साइड में चाहिए था, तो बाई डायरेक्शनल ऑन कर लो, ठीक है। जैसे बाई डायरेक्शनल किया, आपके सामने दो ऑब्जेक्ट आ गए। अब इन दोनों ऑब्जेक्ट अभी ज्वाइंट है ओपन वे में, ठीक है। इनको क्लोज करना है, ठीक है, तो क्लोज कर सकते हो। क्लोज आपको आर्क से करना है तो आर्क पे क्लिक कर दो, क्लोज आपको लाइन से करना है तो लाइन पे क्लिक कर दो, मर्जी आपकी है, ठीक है। जैसे आपको आर्क से क्लोज करना है उस पर क्लिक कर दिया। कह रहा है कंस्ट्रक्शन ज्योमेट्री। कंस्ट्रक्शन ज्योमेट्री का मतलब सेंटर लाइन, यानी जिस किसी भी ऑब्जेक्ट को अगर आपको सेंटर लाइन में कन्वर्ट करना तो यूज कर सकते हो। किसको, बेस ज्योमेट्री। बेस ज्योमेट्री कौन सी थी, लाइन थी। अगर इसको सेंटर लाइन में कन्वर्ट करना है तो इस पर क्लिक कर दो, या फिर जो offset ज्योमेट्री है इसको सेंटर लाइन में क्लिक करना है तो इस पर क्लिक कर दो, ठीक है। तो मर्जी आपकी, जिसको आप कन्वर्ट करना चाहो। तो मुझे बेस वाला पे करना था, बेस पे क्लिक करके ओके कर दिया, ठीक है। तो एक लाइन से आप स्लॉट पे कन्वर्ट कर सकते हो with the help of offset command. Clear है। चलो नेक्स्ट आता है आपका mirror एंटिटीज। mirror के लिए क्या चाहिए होता है, एक रेफरेंस लाइन चाहिए होता है, तो हमने एक रेफरेंस लाइन बना दी, ठीक है। स्लॉट पे आए, एक और स्लॉट हमने ले लिया कुछ ये, ठीक है। इन दोनों को मुझे mirror करना था, तो हमने सिंपल आ गए, हम mirror एंटिटीज पे क्लिक किया। कह रहा है किसको mirror करना है, एंटिटीज टू mirror, हमने कहा इनको mirror करना है, ठीक है। कह रहा है किसके अबाउट mirror करना है, तो इस डब्बे पे आके क्लिक करके इस पे सेलेक्ट कर दो, तो आपका वो ऑब्जेक्ट mirror हो जाएगा, ठीक है। इस mirror का फायदा, ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस क्या होंगे, इक्वल होंगे। तो mirror आपको बहुत अच्छे से पता है, वो समझ सकते हो, ठीक है। चलो डिलीट किया, इसको भी डिलीट किया। अगला जो कमांड आ रहा है वो है pattern, ठीक है। pattern मतलब कि अरेंजमेंट, यानी कोई एक ऑब्जेक्ट है उसको किसी न किसी नंबर ऑफ सीक्वेंस में अरेंज करना, ठीक है। अरेंज करने के लिए क्या करते हैं, जैसे सपोज करो आपके पास एक रेक्टेंगल है, ठीक है। इस रेक्टेंगल को आपको रो और कॉलम में अरेंज करना है, तो क्लिक करोगे लीनियर स्केच pattern पे, क्योंकि pattern बेसिकली स्केच में टू टाइप के होते हैं, एक लीनियर और एक सर्कुलर।
लीनियर पे आ गए, क्या रहा है एंटिटीज टू pattern, किसको pattern करना है, हमने कहा इसको, इसको, इसको और इसको pattern करना है, चारों एच को pattern करना है, ठीक है, क्लिक कर दिया। अभी आपको एक रेफरेंस बन के आ रहा, क्यों? क्योंकि नंबर ऑफ काउंट टू है, यहाँ से आप नंबर ऑफ काउंट बढ़ा सकते हो। पर नंबर ऑफ डिस्टेंस बढ़ा देते हैं, अभी टेन था तो हमने इंक्रीज करके कर दिया सिक्सटी के अबाउट, ठीक है। नंबर ऑफ काउंट बढ़ा देते हैं तीन चार पाँच छः जितना भी आपको चाहिए। किस में आ रहा है आपका, एक एक्स डायरेक्शन में आ रहा है, क्योंकि ये इस डायरेक्शन में, क्योंकि टू डी है ना तो एक्स और वाई में ही आएगा, तो एक एक्स और एक वाई। तो अभी ये किस में आ रहा है, कॉलम के फॉर्म में आ रहा है, और मैं ये बढ़ाता जा सकता हूँ जितना आपको चाहिए। तो हमने कर दिया टेन। अब आपको रो के फॉर्म में भी चाहिए तो हमने यहाँ पे वाई एक्सिस, वाई एक्सिस में देखो तो डिस्टेंस हम बढ़ा नहीं पा रहे। क्यों नहीं बढ़ा पा रहे? क्योंकि नंबर ऑफ काउंट अभी एक है। इसको आप जैसे इंक्रीज करोगे डिस्टेंस का ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, तो हमने यहाँ के भी डिस्टेंस इंक्रीज कर दी, ठीक है, और यहाँ पे भी नंबर ऑफ काउंट आप बढ़ा सकते हो, ठीक है। अब ये बढ़ाने के बाद आपको कोई कोई पर्टिकुलर ऑब्जेक्ट स्किप करना हो तो वो भी कर सकते हो। इंस्टेंसेस टू स्किप पे आ जाओ, यहाँ पे आ जाओ, उस डब्बे में आके किसी एक ऑब्जेक्ट को हटा सकते हो जो आपको नहीं चाहिए। Okay, main click, okay. So इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, pattern कर सकते हैं लीनियरली, ठीक है। ये हो गया linear sketch pattern, clear. Same तरीके से आप सर्कुलर स्केच pattern भी कर सकते हो। सो हमने यहाँ पे एक सर्कल ये बनाया और एक और सर्कल बनाता हूँ एक डिफरेंस क्लियर करने के लिए, ठीक है। एक सर्कल हमने, चलो एक रेक्टेंगल लिया और यहाँ बना दिया, ओके। अब इस रेक्टेंगल को इस सर्कल के अबाउट आपको pattern करना है, तो सर्कुलर स्केच pattern पे आए, ठीक है। क्या है एंटिटीज टू pattern, हमने ये सेलेक्ट कर दिया। जैसे सेलेक्ट किया ना, ये बाय डिफॉल्ट ओरिजिन को सेलेक्ट कर लिया और नंबर ऑफ काउंट फोर पे आके एडजस्ट हो गया। आप नंबर ऑफ काउंट बढ़ाया कम कर सकते हो, ठीक है, जितना आपको चाहिए, जैसे छः सात आठ नौ दस जो भी चाहिए, ठीक है, क्लिक ओके। अब सपोज करो कि मान लो इस रेक्टेंगल को इसके अबाउट pattern करना है, तो जैसे आप सर्कुलर स्केच pattern ले रहे हो, एंटिटीज टू pattern पे आ रहे हो, एंटिटीज को सेलेक्ट कर रहे हो, सेलेक्ट करने के साथ ही बाय डिफॉल्ट ये इसके अबाउट ही pattern करना है, इसके अबाउट तो आ ही नहीं रहा, ठीक है। इसके अबाउट आने के लिए जो डायरेक्शन में पॉइंट सेलेक्टेड है ना, वो ये पॉइंट सेलेक्टेड है, इसको डिलीट कर दो यहाँ से, ठीक है, और इस सर्किल के पॉइंट को सेलेक्ट कर लो, ठीक है। जैसे सेलेक्ट करोगे उस पॉइंट के अबाउट ये pattern होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अकॉर्डिंगली आप यहाँ पे pattern कर सकते हो। सो ठीक है, लीनियर स्केच pattern समझ में आ गया और सर्कुलर स्केच pattern समझ में आ गया, ठीक है। इस तरीके से इसको आप मॉडिफाइड ला डाल सकते हो। नेक्स्ट आता है move, copy, stretch, rotate and scale. ये है आपके ग्रिप एडिटिंग के कमांड, सो इसको समझते हैं पहले, ठीक है। बहुत ही सिंपल से कमांड है।
ओके, सो हमने बनाया एक रेक्टेंगल, एक छोटा सा बड़ा सा रेक्टेंगल बना दिया, फिर एक बना दिया एक और छोटा रेक्टेंगल। हमें move करना है तो move एंटिटीज पे आ गया, ठीक है। किसको move करना है, इसको move करना है। किसके अबाउट move करना है, इस यहाँ पे क्लिक किया, उस पॉइंट को सेलेक्ट किया और उठा के यहाँ पे रख दिया। सिंपल है, ठीक है। ये यूज कम होते हैं लेकिन फिर भी हमें पता होना चाहिए। फिर आता है आपका copy कमांड। Copy कमांड में फिर से इसको सेलेक्ट किया, किसके अबाउट copy करना है, इस पॉइंट के अबाउट copy करना है, यहाँ रखना है, ठीक है। फिर आता है आपका रोटेट कमांड। रोटेट पे क्लिक किया, इस पूरे ऑब्जेक्ट को रोटेट करना है, सेलेक्ट कर दिया, किसके अबाउट, इस सेंटर के अबाउट, ठीक है। एंगल कितना, पैंतालीस degree, object rotate and make it okay, simple. फिर क्या था आपका Scale एंटिटीज, किसको Scale करना है, इस पूरे ऑब्जेक्ट को Scale करना है, किसके अबाउट Scale करना है, इस पॉइंट के अबाउट Scale करना है। अभी क्या है, वन का, अभी हमने कर दिया टू, यानी कि वो क्या हो जाएगा, डबल ऑब्जेक्ट हो जाएगा, ठीक है। फिर आता है आपका Stretch एंटिटीज, यानी कि Stretch पे क्लिक किया, किसको Stretch करना है, इसको Stretch करना है, यानी पूरे ऑब्जेक्ट को सेलेक्ट मत करना अगेन, ठीक है। पूरा सेलेक्ट करोगे तो move होने लगेगा। हमने इतना सेलेक्ट किया, एक को छोड़ दिया, क्यों, क्योंकि वो रेफरेंस था, किसके अबाउट से, इसके अबाउट से, और हमने आगे आके इसको Stretch कर दिया, ठीक है। जैसे देखो ये पूरा सेलेक्ट हो गया था तो वो move होने लगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम Stretch कर सकते हैं। ओके, सो हमने फिर कमांड देख लिया, fillet देख लिया, chamfer देख लिया, अच्छे समझ में आ गया, trim, extend, offset, mirror, pattern, move, copy, stretch, rotate and scale, सारा कमांड देख लिया और हमने मॉडिफाई करना भी आ गया। यानी कि अभी तक हमने क्या सीख लिया, किस तरीके से ऑब्जेक्ट को ड्रॉ करते हैं और किस तरीके से उसको मॉडिफाई करते हैं, ठीक है। ये पार्ट समझ में आ गया। अब आगे हम समझेंगे किस तरीके से ऑब्जेक्ट को पैरामेट्रिक टर्म में कंप्लीट करते हैं। सो, तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें एंड दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उन तक भी ये इन्फॉर्मेशन पहुंचे, और प्लीज़ सब्सक्राइब करना हमारे चैनल को ना भूलें। धन्यवाद।